गोवा भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष श्री सदानंद तानवाड़े जी, मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत जी और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और मेरे वरिष्ठ साथी श्री देवेंद्र फडणवीस जी और सभी पार्टी के कार्यकर्ता बंधु, आप सबका हार्दिक अभिनंदन है आज के कार्यक्रम में। 2024 के ऐतिहासिक चुनाव में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi जी की लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के, एनडीए की सरकार बनने पर सभी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। ये लोकसभा का चुनाव के बाद ये मेरा पहला गोवा का प्रवास था, मगर किन्हीं कारणों से मैं आप सभी के बीच उपस्थित नहीं हो पाया, जिसका मुझे खेद है। मैं चाहता था कि आप सबके बीच में मैं आऊं और प्रमोद जी ने और सदानंद तानवाड़े जी ने मेरे को बहुत ही रिक्वेस्ट भी की थी कि मैं इस कार्यक्रम में शामिल हूं, लेकिन यहाँ की व्यस्तता और संगठनात्मक कार्यों ने मुझे व्यस्त रखा और इसलिए मैं शामिल ना होने का मुझे खेद है। जहाँ तक आज का कार्यक्रम है, ये मेरे लिए गर्व का विषय है कि भारत भक्तों की भूमि गोवा, जो भारत का नवीन प्रदेश कार्यालय बनने जा रहा है, गोवा और भारतीय जनता पार्टी का एक अलग रिश्ता है। और मुझे याद है कि 2013-14 के ऐतिहासिक चुनाव के पहले भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक यहीं गोवा में हुई थी। जून 2013 में हुई राष्ट्रीय कार्यकारिणी में कांग्रेस सरकार को उखाड़ फेंकने का संकल्प हमने लिया था। उस कार्यकारिणी के बाद हमारे कार्यकर्ताओं ने अथक मेहनत की और उस अथक मेहनत के फलस्वरूप 2014 में Modi जी की सरकार सत्ता में आई और तब से लेकर यह तीसरी बार हमारी सरकार बन रही है केंद्र में, और गोवा में भी हम तीसरी बार सरकार में आए हैं। केंद्र में हमारी सरकार बनते ही Modi जी और अमित शाह जी ने सरकार और संगठन के भविष्य के कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए और पार्टी की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण निर्णय यह था कि हम देश के प्रत्येक प्रदेश के हेडक्वार्टर पर एक बढ़िया कार्यालय बनाएंगे और हर जिले में एक कार्यालय बनाएंगे। मुझे खुशी होती है कि इस निर्णय के कारण 768 कार्यालय बनाने का निर्णय लिया गया। मुझे आपको बताते हुए यह भी खुशी हो रही है कि आज के समय में देश में 563, 563 कार्यालय बन करके तैयार हो गए और 96 कार्यालय कंस्ट्रक्शन में है, जिसमें काम चल रहा है।
गोवा प्रदेश का यह नया भव्य पार्टी की नई ऊंचाई का यह कार्यालय नई ऊंचाई देगा, ऐसा मेरा विश्वास है। नए कार्यालय के बन जाने के पश्चात पार्टी की गतिविधियों को तेजी मिलेगी और हम तीव्र गति से पार्टी के विचारधारा को आगे बढ़ा सकेंगे। मुझे बताया गया है कि यह कार्यालय मोस्ट मॉडर्न फैसिलिटीज के साथ युक्त है और इन फैसिलिटीज का उपयोग हमारे कार्यकर्ता करेंगे। वो रिसर्च विंग, कॉन्फ्रेंस हॉल, बाकी सारी चीजें जो हमारी फैसिलिटेट किया गया है उसका उपयोग करेंगे और हमारे कार्यकर्ता जो इस, इस कार्यालय के बनने के कारण कार्यकर्ताओं का जो काम है वो और भी सुगम हो जाएगा। मैं महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस जी का धन्यवाद भी करता हूं, जिन्होंने आज इस कार्यालय का शिलान्यास किया और इस कार्यक्रम में उन्होंने शिरकत की, इस कार्यक्रम में उन्होंने भाग लिया। मैं सभी गोवा के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को अपना खेद जताता हूं कि मैं आपके बीच में शामिल नहीं हो पाया और एक बार पुनः आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और ये कार्यालय हमारे कार्यकर्ताओं के विकास में और पार्टी को आगे बढ़ाने में एक मील पत्थर साबित होगा। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत शुभकामनाएं।